नफरत फेलाने के मामले का परदाफाश हुआ है, मस्जिद के पास मुतनाज़े चीजे फेकने का मामला सामने आया है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, CCTV फुटेज की मदद से 7 लोग गिरफतार किये गए हैं तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको दादें, आयोध्या में नफरत फेलाने के मामले का परदाफाश हुआ है मस्जिद के पास मुतनाज़ा चीजे फेकने का मामला था, जिसको लेकर अब CCTV की बुन्याद पर 7 लोगों को गिरफतार किया किया है और 7 मुजिमान पर NSA लगाने की बात कही गई है, तो हिंदो योधा तनसीन से जुड़े 7 लोगों को गिरफतार किया है जिन्होंने मस्जिद के पास मुतनाज़ा समान फेकने की कोशिश की थी और ये तस्पीरे सीधे तोर पर कैद हो गई थी और CCTV की मदद से ही इन 7 लोगों को गिरफतार किया है सभी संपरदाए के धर्म गुरूँ ने इसमें संयम और सहयोग का परिचे दिया साती साथ अयुद्या की पूरी सांतिप्रिय जंता ने इसमें सहयोग किया और इस घटना का नावरण हुआ और जैसा मैंने मताया साथ अब्युक्त इसमें गिरफतारों के लिए जेल जा रहे हैं चार अब्युक्त पूर्शेश हैं उनको भी जल्द गिरफतार करेंगे मौके में घटना को कारिद करने में आठ लोग महां मौके पे गए थे